Okay, so welcome to the channel of depth of biology. आज का हमारा टॉपिक है phase contrast microscopy. ये टॉपिक 5 से 10 मिनट का है, ध्यान से सुन लेना। एक माइक्रोस्कोप दिखाऊंगा, उसको अच्छे से याद कर लेना। ये टॉपिक आपका खत्म हो जाएगा phase contrast microscopy. फिर अपन नेक्स्ट टॉपिक देखने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में डार्क फील्ड microscopy, साथ में अपन देखने वाले हैं इलेक्ट्रॉन microscopy. तो चलो आ जाओ मेरी फोन की स्क्रीन पे, अपन देख लेते हैं आज phase contrast microscopy.
ओके, तो आप आगे हो मेरी फ़ोन की स्क्रीन पे। अपन चल रहे हैं ड्राई में, और ड्राई में आज का टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है phase contrast microscopy. तो जो नाम से पता लग रहा है कॉन्ट्रास्ट, ठीक है। आप कोई भी फोटो क्लिक करते हो, उसके बाद आप क्या करते हो, उसकी ब्राइटनेस बढ़ाते हो, कॉन्ट्रास्ट कम ज़्यादा करते हो। तो क्यों करते हो? ताकि वो अच्छे से विजिबल हो जाए, इसलिए करते हो, अच्छा सा फिल्टर लग जाए उसमें, ठीक है। तो phase contrast microscopy में आपको क्या करना है, जो भी आप सैंपल ले रहे हो, सैंपल को आप यहाँ पे बोलोगे स्पेसिमेन। क्या बोलोगे? स्पेसिमेन, ठीक है। जो भी आप स्पेसिमेन ले रहे हो अंडर माइक्रोस्कोप, उसका आप कॉन्ट्रास्ट बढ़ा दोगे तो वो स्पेसिमेन जो है अच्छे से दिखेगा। ये आपको देखना है phase contrast microscopy में, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, it is the contrast enhancing optical technique that utilize to produce high contrast images of transparent specimen. मतलब आपका कोई ट्रांसपेरेंट फोटो है, ठीक है, आपको उसको सही करना है तो आप कॉन्ट्रास्ट कम ज़्यादा करोगे तो आपको क्या होगा, फोटो जो है क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल है स्पेसिमेन का, स्पेसिमेन मतलब सैंपल, सैंपल का एग्जाम्पल हम मान लो ले रहे हैं लिविंग सेल, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रास्ट एनहेंसिंग ऑप्टिकल टेक्निक है जो कि हम यूज़ कर रहे हैं to produce high contrast images of transparent specimen such as living cell, ठीक है। ये बात क्लियर हुई। In this microscopy we use conical phase plate which emerge in the light in common single phase. तो आपको यहाँ पे क्या करना है, कोनिकल फेस प्लेट लेनी है जिससे जो लाइट है वो एमर्ज होती है एक सिंगल फेज में, एक कॉमन फेज में। क्या बोल रहा हूँ मैं, एक कोनिकल फेस प्लेट लेनी है जिससे लाइट जो है वो एमर्ज होती है एक सिंगल फेज में, एक कॉमन फेज में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे प्रिंसिपल क्या दे रखा है, जब लाइट जो है पास होती है थ्रू द सेल, जनरली बोल रहा हूँ मैं, जब लाइट जो है पास होती है थ्रू द सेल, एक स्मॉल फेज शिफ्ट होता है, पर वो हमें दिखता नहीं है नेकेड आइज से, हमें वो इनविजिबल होता है ह्यूमन आइज से। ये बात क्लियर हो गई जनरली। पर देखो यहाँ पे क्या होता है, phase contrast microscopy में जो फेज शिफ्ट होता है वो कन्वर्ट हो जाता है एम्पलीट्यूड में। जनरली तो क्या होता है, फेज शिफ्ट जो होता है वो विजिबल नहीं होता ह्यूमन आइज से, पर यहाँ पे क्या होता है, phase contrast microscopy में जो फेज शिफ्ट होता है वो कन्वर्ट हो जाता है एम्पलीट्यूड में, जिसकी वजह से हमें ऑब्जर्व हो जाता है डिफरेंस, जो डिफरेंस आता है इमेज कॉन्ट्रास्ट में वो सब हमें ऑब्जर्व हो जाता है इजीली, ठीक है। किसमें, phase contrast microscopy में। अब देखो यहाँ पे लाइट वेव बना रखी है, लाइट वेव आ रही है, ठीक है। यहाँ पे मोर ब्राइटनिंग इमेज फॉर्म हो रही है और यही काम है हमारा किसका, phase contrast microscopy का। नाम से पता लग रहा है कॉन्ट्रास्ट, ठीक है। आज ही सब एडिट करना अपनी अपनी फोटो।
अब देखो एप्लीकेशन क्या है यहाँ पे, to produce high contrast image of transparent specimen, ठीक है, जैसे लिविंग सेल हो गया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गया, फाइबर हो गया, स्टडी ऑफ सेल डिवीजन हो गया। तो एप्लीकेशन में ये लिखोगे आप to produce high contrast image of, किसकी हाई कॉन्ट्रास्ट इमेज बनानी है हमें, ट्रांसपेरेंट स्पेसिमेन की, जो कि ब्लर हो रहा है फोटो। ऐसे याद रखो मोबाइल में कोई गैलरी में फोटो ब्लर हो रहा है तो उसको सही करके दिखाना है तो उसका कॉन्ट्रास्ट कम ज़्यादा करना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पे एग्जाम्पल है स्पेसिमेन के, living cell, micro organism, fibre, study of cell division, ठीक है। अब देखो एडवांटेज क्या है इसके कि लिविंग सेल जो है वो ऑब्जर्व होती है नेचुरल स्टेट में। अगर हम इसके नीचे देखें ना तो ऑब्जर्व होगी वो नेचुरल स्टेट में हमें living cell. It make highly transparent object more visible, और कितना ही ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट हो ये क्या करता है, मोर विजिबल दिखाता है अपने को, ठीक है। एग्जामाइन इंट्रासेलुलर कंपोनेंट्स, हम इंट्रासेलुलर कंपोनेंट्स भी देख सकते हैं इससे, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना phase contrast microscopy की कि लिविंग सेल को जो है observed in natural state, it make highly transparent object को भी मोर विजिबल, ठीक है, भले कितना ही ट्रांसपेरेंट है more visible. Examine intracellular components, अंदर की सेल के अंदर की चीज़ें इंट्रासेलुलर भी दिखा सकता है एक सारे कंपोनेंट। ये डायग्राम सा बनाना है आपको, सर ये क्या है डायग्राम तो दिख नहीं रहा। देख भाई डिब्बा बनाना गोला बनाना, डिब्बा बनाना गोला बनाना, सर मैं चिढ़ गया हूँ, डिब्बा गोला डिब्बा गोला कर रहे हो, ठीक है भाई एक और गोला कर दे, डिब्बा मत कर, ठीक है। तो डिब्बा गोला डिब्बा गोला, सर चिढ़ गया मैं, वापस गोला कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो सबसे ऊपर आपको यहाँ पे आई बनानी है, आई बोल लो या ऑब्जर्वर बोल लो, देखने वाला बनाना है, ठीक है। ऐसा नहीं है सर ने आई बोली तो यहाँ पे एक्वस चैम्बर, विट्रस चैम्बर, ये रेटिना, ये इमेज फॉर्म हो रही है, ऐसा कुछ नहीं करना, ठीक है। एक नॉर्मल सी आई बना देनी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या लिख देना है, या आई या ऑब्जर्वर, नीचे नीचे आपको रखना है लाइट सोर्स, ठीक है, जिससे लाइट आएगी। अब देखो यहाँ पे आपको बनाना है एन्युलर डायफ्राम, ठीक। इसको जितना कम समझोगे उतना अच्छा रहोगे। एन्युलर डायफ्राम रिंग की फॉर्म में ये लाइट को जो है ट्रांसफ़र करता है। आपको इतना याद रखना है, लाइट सोर्स नीचे रहेगा, ऊपर जो है अपना ऑब्जर्वर है, यहाँ पे आपको रखना है एन्युलर डायफ्राम, ठीक है। फिर ये रखना है आपको कंडेंसर लेंस, ये क्या करता है, लाइट को कंडेंस कर देता है। क्या करता है, लाइट को कंडेंस कर देता है। फिर आपके सैंपल पे जो भी स्पेसिमेन या बोल लो आपका सैंपल है, जैसे ब्लड का सैंपल हो गया, बॉडी टिश्यू का सैंपल हो गया, उस पर जो लाइट कंडेंस होकर गिरेगी, ठीक है, ये अनऑब्स्ट्रक्टेड लाइट होगी, मतलब फ्री फ्रॉम हिंड्रेंस होगी। कैसी होगी, फ्री फ्रॉम हिंड्रेंस, ठीक। फिर यहाँ से रिफ्लेक्टेड लाइट है जो कि फेज अल्टर बाय स्पेसिमेन, ये जो फेज है लाइट का ये अल्टर चेंज किया किसने, स्पेसिमेन, स्पेसिमेन बोले तो सैंपल ने, ठीक। फिर आएगी फेस प्लेट, और फेस प्लेट का अपन ने काम देखा था, मैं बताता हूँ। देखो यहाँ पे फेस प्लेट का मैंने क्या बोला था कि ये इमर्ज कर देता है लाइट को एक सिंगल फेज में, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ऑब्जर्वर के बाद एक सिंगल फेज में लाइट आ जाएगी। ये देखो यहाँ पे फेस प्लेट यहाँ पे लगी हुई है, ऑब्जर्वर यहाँ पर है, एक सिंगल फेज़ में लाइट आ जाएगी, ठीक है। तो कुछ नहीं करना, लाइट का सोर्स बनाना है, एनुलर डायफ्राम बनाना, कंडेंसर बनाना जो कि कंडेंस कर दे लाइट को, किसके ऊपर, स्पेसिमेन के ऊपर, सैंपल के ऊपर। सैंपल कौन सा, जैसे ब्लड का हो गया, बॉडी टिश्यू का हो गया। फिर रिफ्रैक्टेड लाइट आपको यहाँ पे दिखानी है, ठीक है, और रिफ्रैक्टेड है इधर उधर इधर उधर इधर, ठीक है। तो आपको एक फेस प्लेट बनानी है जिससे क्या होगा कि एक सिंगल, एक कॉमन पाथवे में जो लाइट है वो ऑब्जर्वर के पास पहुँच जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आपको ऐसे बना सकते हो आप, डिब्बा गोला डिब्बा गोला और फिर गोला छिड़के, ठीक है। तो ये आपका डायग्राम हो जाएगा फेस कॉन्ट्रास्ट मीडिया का, ठीक है। आगे अपन देखेंगे और भी ऐसे डायग्राम, तो आपको आदत हो जाएगी, ठीक है। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you. Normal सा है, इसको ध्यान रखो, प्रिंसिपल क्या है, एप्लीकेशन क्या है, एडवांटेज क्या है, डायग्राम क्या है, और थोड़ा बहुत अपने जनरल नॉलेज की बातें हैं जैसे phase contrast microscopy. तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.